नमस्कार मैं हूँ अमेद और दोस्तों मोटरला का फ्लेक्शिप किलर जी हां मोटो एस 30 प्रो फाइनल इंडिया में लाउंच हो चुका है जहां पर हमें देखने मिलता है स्नापड़कन 8 जनरेशन 1 का चिपसेड और वो भी बहुत ही कम प्राइस में है प्राइसिंग डिटे और आपके जो भी कंफ्यूजन है इस जवाइस को लेकर वो भी क्लियर होने वाले हैं तो चलते हैं दोस्तों सीधा अन्बॉक्सिंग की तरफ और दोस्तों ये है रिटेल बॉक्स मोटो एस 30 प्रो का टिपिकल मोटरला स्टाइल ब्लू कलर का बॉक्स अंग को देखने को मि है और दोस्तों इसके बाद एक चार्जिंग ब्रेग जो कि अपने मिलता है 68 वाट के आउट्वरेटिंग के साथ में और लास्ट में दोस्तों एक टाइप सी टो टाइप सी डिटागेबल और दोस्तों ट्रांस्परेंट बैक कवर अल्रेडी अप्लाइड है तो मैं बहार निकाल देता हूँ वैसे इसका क्वालेटी अच्छा लग रहा है दोस्तों और दोस्तों यह है फर्स्ट लोग मोटो एस थर्डी प्रो का फर्स इंपरेचन दोस्तों काफी अमेजिंग है इस फोन का हेंड्स वील काफी अच्छा है और यह बहुत ही प्रेमियम फोन मुझे यह डिवास देखने को मिल रहा है बैक साइड से आपको यह मिलता है मैट फिनिश के साथ में हाला कि यहां पर आपको प्लास्टिक के गया अगर यह भी मेटल के होते तो सच में इसका फील काफी जड़ा प्रिमियम होता अला कि अभी भी दोस्तों बहुत ही डिसेंड लोग काफी कमाल के हैं in fact काफी lightweight phone है यह इसका weight distribution काफी अच्छा है लगबग 195 gram की weight के साथ में आपको यह देखने को मिलता है और इस phone को पकड़ने के बाद यह आपको बहुत जदा बलकी नहीं लगेगा हाना कि यह आपको 6.7 इंचे के साथ में देखने को मिल रहा है लेकिन उसके बाद भी आप देख सकते हैं hands on grip आपको अच्छा देखने को मिल रहा है बहुत जदा इस phone में weight नहीं है तो इस design language पे बहुत अच्छे से काम किया है दोस् एक OLED पैनल जो कियाता है 10 bit डिस्प्ले के साथ में और यहाँ पे 144 हर्स का screen refresh rate भी दिया गया है और दोस्तों यहाँ पर हम डिस्प्ले का performance देख सकते हैं यह भी काफी कमाल का आपको देखने को मिल रहा है काफी bright और vibrant color हैं दोस्तों इनफेक्ट अगर मैं बात करता हूँ brightness level क तो यह भी अच्छी है हाला कि outdoor में जब हम जाते हैं तो यहाँ पर थोड़ी सी brightness और होनी चाहिए थी outdoor में हमें इसे थोड़ा सब notice कर सकते हैं लेकिन दोस्तों colors की तरव आप देखिए सच में बहुत ही amazing सा viewing experience था यहाँ पर एक पंचल डिस्प्ले आपको देखने को मिलता ह है in fact इसके विवें इंगस थे यह काफी कंबाल की थे बीजल साइज आपको यहाँ पर बहुत ही narrow देखने हो मलता है चन का साइज आपको बहुत ही चोटा देखने हो मलता है मतलब एक complete modern display आपको देखने हो मलता है दोस्तों इस device में और इसका जो performance था वो भी काफी कंबाल क है तो हां दोस्तों display में भी बिल्कुल top notch का performance हमको यहाँ पर देखने हो मिल रहा है चलिए अब दोस्तों थोड़ी सी बात करते हैं camera की और फिर हम जाएंगे इसकी performance की तरफ और performance में हमने काफी सारे test किये हैं दोस्तों जो confusion होने वाले हैं तो बने रहेगा पहले थोड़ी स यह भी आपको मिलता है 60 Mbps का हमने यहाँ पर कुछ camera samples लिये हैं वो तो आपको दिखाएंगे ही लेकिन पहले में आपको वीडियो की बाद बता दो दोस्तों तो इस phone में आप 8K record कर सकते हैं 24 fps पे इसके लाव अगर मैं बात करता हूँ 4K की तो 30 और 60 fps को option available है और यह जो आ दीनरी की बात होती है तो इस color थोड़ से शाप कर देता है हां बहुत ही interesting सा आपको camera setup देखने को मल रहा है दोस्तों इस phone का यह video में हम clear देखी सकते हैं इसके लाव अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों कुछ images की तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं first impression images का का काफी अच्छ है इसके लाव अगर मैं बात करता हूँ detailing की close up shots में तो वो भी मुझे काफी interesting दिखने को मिल रही है तो अहाँ pictures भी दोस्तों काफी ज़दा interesting थी इस device की तो अभी तक दोस्तों का design अच्छा लग रहा है phone का camera अच्छा लग रहा है phone का display भी काफी अच्छा लग रहा है लेकि अगर में बात करता हूँ moto x30 की जो की globally launch हुआ था तो वहां पर भी ऐसे issues थे अब confusion यह है कि क्या जो moto h30 pro जो की इंडिया में launch हो चुका है वहां पर भी ऐसे issues देखने को मिलेंगे या फिन नहीं तो इसी बात को clear करने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर practical भी करने वाला हूँ वैसे यहाँ पर पहले performance की बात कर लेता हूँ तो पहले तो आप benchmark score देख सकते हैं लगबग 10 लाग के benchmark score आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है और इस price range में इस device को इंडिया में launch किया गया है no doubt बहुत ही amazing performance आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है वैसे यहाँ पर मै extreme तक का option चूज़ कर सकते हैं in fact यहाँ पर आपको balance HD और HDR में भी extreme तक का option देखने को मिल जाता है और यह gameplay आप देख सकते हैं मैंने smooth के साथ में try किया था और दोस्तों यहाँ पर भी experience आना वो सच में काफी कमाल का था बहुत इंटरसिंग सा gaming experience मुझे यहाँ पर देखने भी ले किया था तो वहाँ पर भी performance दोस्तों बिल्कुल टॉप नॉस था इसके अलबा दोस्तों में आपको बता दोगी इस phone में आपको LPDDR 5 RAM देखने को मिल जाता है UFS 3.1 का storage type यूज किया गया है Wi-Fi 6E का support यहाँ पर दिया गया है तो दोस्तों जो बिल्कुल flagship specification आपको द देखने को मिलते हैं या फिर नहीं क्योंकि सबसे ज़्यादा ऐसे heating issues थे जब हम 3D benchmark score को run करते हैं तो यह phone 50 तक चला जाता है ऐसा हमें global variant पर देखने को मिला था तो यहाँ पर test करते हैं कि क्या situation हमको देखने को मिल जाती है अब दोस्तों स्टार्टिंग में आप देख सकत और दोस्तों करीब 20-25 मिनट का टाइम लगा है इसको दो बर test करने में और यहां पर हम देख सकते हैं जो temperature है वो 45, 42, 43, 40 के आज पसम को दिखने को मिल रहा है और हाँ जो maximum temperature था वो हमने भी 45 दिखा था rear side से आप देख सकते हैं 44 तक यह maximum जा रहा है तो हाँ थोड़ा सा phone benchmark score में तो गरम हो रहा है लेकिन यह बहुत ज़्यादा नहीं है इस test में दोस्तों दूसरे devices भी इतने गरम हो जाते हैं तो यह benchmark score में दोस्तों हमने देख लिया बहुत ज़्यादा हीटिंग इसको देखने और दोस्तों गेमिंग करते हुए करी में को 45 मिनट्स हो गया थे और यहां पर अब हम देख सकते हैं temperature फ्रंट साइट से temperature हमको देखने मिलता है दोस्तों 41 42 जी हम एक्जेम ने यह देखने को मिल रहा है और अगर मैं इसको करता हूं rear side में तो यहां पर में 40 41 तक हम यह देख लिए चलिए अब charging टैस्ट भी कर लिते हैं क्योंकि यहां पर मैं 68 वाट का charging support देखने को मिल रहा है तो क्या यह iPhone charging में हीट होता है या फिन नहीं वैसे मैं आपको बता दू कि इस फोन में 4800 मेंच का बैटरी देखने को मिल रहा है तो यह भी अच्छी बात है कि हमें यहां पर बड़ा बैटरी देखने को मिल रहा है तो अब मैं स्टार्ट कर लेता हूँ charging को 5 मिनिट के बाद इस फोन को मैं on कर दूँगा और 10 मिनिट के बाद चेक करते हैं मतलब हर 10 मिनिट के इंटर्मेर में चेक करते हैं कि यह iPhone कितना चार्ज हो चुका है और last में चेक कर यहां फोन को चार्ज करते हैं और यहां पर आप दिख सकते हैं 28 परसंट यह फोन चार्ज हो चुका है 20 मिनिट के बाद दोस्तों जब हम चेक किया तो यह 61 परसंट चार्ज हो चुका था अब देखना यह होगा कि इसको 100 परसंट चार्ज होने में किती रेड़ लगती है 40 मिनिट के बाद दोस्तों जब हम चेक किया तो यह 95 परसंट पर पहुचा था और यह कंपरेटिवरी अब थोड़ा सा स्लो हो गया है चार्ज होना देखते हैं कि 100 परसंट चार्ज होने में इसे किती रेड़ लगती है और दोस्तों काफी देड़ से यह आइपोन 99 परसंट पर स्टाक हो गया है 50 मिनट के बाद जब हम चेक किया तब भी यह आइपोन हमें 90 परसंट ही देखने को मिला और फाइनल दोस्तों करीब 50 मिनट और 40 सेकिंड का टाइम लगा है इस फोन को 100 परसंट चार्ज होने में अब टेंपरेचर को जएक कर लेते हैं दोस्तों तो जी नहीं यह बिल्कुल भी गरम नहीं हुआ है इनफेक्ट 34-35 डिगरी का टेंपरेचर हमको यहाँ पर देखने मिलता है रियर्ट साइट से भी यह मैगजिम हमें 35 ही देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर यह फोन बिल्कुल भी गरम नहीं हुआ तो कुलमा कर दोस्तों कुछ ऐसे रिजल्स हमको देखने मिलते हैं इस फोन के हेटिंग के और अगर मैं इन सभी रिजल्स को कम्माइन कर लेता हूँ और फाइनल वडिक की तरव जाता हूँ दोस्तों तो हाँ थोड़ा सा यह फोन गरम हो जाता है इसका जो टेंपरेचर था यह 40-41 तक पहुँज रहा था हाला कि इतना ही टेंपरेचर जो बाकी फ्लेक्शिफ फोन्स होते हैं चाहे फिर हम सैमसंग की डिवाइस की बात कर रहे हैं चाहे फिर मैं यहाँ पर एक्जिरोस 2100 की बात कर रहा था या फिर अगर मैं बात करता हूँ स्नाप्टेंग 888 की तो 40-41 तक कोई भी डिवाइस जा सकता है मुझे तो अभी तक ऐसी रिजल्स देखने को मिले हैं दोस्तों बाकी इसका हम कंपरेजन करने वाले हैं आग्याने विडियोस में तोड़ सा और एक्ट्रीम पर्फोर्मेंस करके देखेंगे क्या रिजल्स सेम होते हैं या फिर चेंज होते हैं ये आपको आगे अने वीडियोस में हम बताने वाले हैं चले दोस्तों बढ़ते हैं आगे बात करते हैं सेक्योरिटी की तो साइड मौंटर इंट फिंगर्पेंट सेंसर आपको देखने को मिल जाता है हाला कि यहां पर मैं सोचता था कि इन डिस्प्ले फिंगर्पेंट सेंसर मिलना चाहिए था क्योंकि बाकी सारे स्प्रस्वेशन फ्लैक्शिप है तो यह टेक्नोलजी भी मैं बिल्कुल मौडन देखने को मिलनी चाहिए थी हाला कि इसका पर्फोर्मेंस दोस्तो अच्छा है वो यहां पर हम देख सकते हैं अगर मैं बात करता हूँ दोस्तो यॉई की तो स्टॉक यॉई की साथ में ये काम करता है Android 12 पे ये Auto Box आपको देखने को मिलेगा और Motorola गारेंटी करता है कि यहां पर आपको अगले दो अपडेट जानी कि Android 13 और 14 भी देखने को मिलेगा इसके लाब अगर मैं बात करता हूँ Security बेच की तो वहाँ पर भी Motorola गारेंटी करता है कि आपको 3 साल तक यहां पर Security अपडेट भी देखने को मिलने वाले है इसके लाब अगर मैं बात करते हैं दोस्तो Sound की तो यहां पर आपको stereo speaker देखने को मिल जाते है और Sound Quality भी मुझे काफी अच्छा देखने को मिला वहाँ पर भी कोई की अंपलेड नहीं दी हाला कि Loud थोड़ा सा कम था लेकिन जो Quality था Sound का वो मुझे काफी अच्छा लगा इसके लाब दोस्तो Multimedia Experience भी काफी अच्छा था Display के बारे मैं आपको quality बताया Sound Experience भी यहां पर काफी अच्छा मुझे देखने को मिला और इसके लाब अगर मैं बात करता हूँ दोस्तो IP रेटिंग की तो IP 52 रेटिंग के साथ मैं आपको यह मिलता है तो waterproof तो नहीं कहेंगे लेकिन हाँ जो splash repealent होता है वो यहां पर आपको देखने को मिल जाता है तो overall दोस्तो कुछ इस तरीकी का मुझे देखने को मिला है यह थे मेरे first impression Moto A30 Pro के और इस चीश को लेकर मतलब heating issues को लेकर इन devices में जो लोग परेशान रहते हैं तो वहां पर भी मुझे SH को issue देखने को नहीं मिला है अभी तक तो यह iPhone मेरे साबसे बहुत रही हीट नहीं हो रहा है बागी चेक करेंगे जैसे कि मैं आपको दया आग एनेवल वीडियो में तो मैं तो दोस्तो इस प्राइस पर इस फोन को recommend कर सकता हूँ आप नीचे description में link available है वहाँ पर जाके आप चाहें तो चेक कर सकते हैं तो बस दोस्तो यही था आज कि इस वीडियो में बज़ी उमीद है कि आपको यह पसंद आगा होगा इस वीडियो को like और शेकरना मत बुलिएगा आप क्या सोस्ते हैं इस phone के बारे आप नीचे में कमे description मता सकते हैं तो चले दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले ऐसे ही किसी वीडियो में आज के वरी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद